Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12th chemistry chapter 4 d एवं f block ke tatv. ठीक है, डी एवं f block ke tatv जिस पे आज हम देखने वाले f block ke tatv क्या होते हैं देख सकते हो। आपको बहुत ही आसानी से समझाएंगे f block ke tatv क्या होते हैं, इनके लक्षण, इनके गुण, सब कुछ बहुत ही आसानी से हम लोग देखने वाले f block ke tatvon का। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी इनका आपको निकालना बताएंगे। तो यार प्लीज़ video को जरूर आखिरी तक देखना, बहुत ही आसानी से आपको f block ke tatvon के बारे में बताएंगे। ठीक है, तो चलो बात करते हैं f block ke tatv होते क्या हैं। ठीक है, तो देखो f block ke tatv क्या होते हैं, ये देख सकते हो। ये आपको ये जो दिख रहे हैं नीचे ये वाले, ये आपके F block elements होते हैं, लैंथेनाइड और एक्टेनाइड। ठीक है, Lanthanide Shreni और actinide Shreni, ये आपकी f ब्लॉक के तत्व होते हैं। पढ़ो, कह रहा जिन तत्वों में एन माइनस टू एफ आर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं F block elements कहलाते हैं। क्या कहा गया, जिन तत्वों में एन माइनस टू एफ आर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं F block elements कहलाते हैं। या आप सीधा सीधा कह सकते हो जिसमें इलेक्ट्रॉन एफ आर्बिटल में भरे, एन माइनस टू से भी कोई मतलब ना रखो, जिन तत्वों में एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं f ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। आपसे कोई पूछे f block ke tatv क्या होते हैं, जिन तत्वों में एफ ब्लॉक में इलेक्ट्रॉन भरते हैं वो तत्व F ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। अभी पूरा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना बताएंगे तब आपको समझ में आ जाएगा ये। ठीक है, अभी परिभाषा समझ लो। फिर है कि इन्हें आवर्त सारणी में सबसे नीचे दो क्षैतिज पंक्तियों में रखा जाता है। ये जो दो क्षैतिज पंक्तियां देख रहे हो इसे आवर्त सारणी में सबसे नीचे रखा जाता है। ठीक है, देख सकते हो ये आपकी पीरियोडिक टेबल आवर्त सारणी है जिसपे आपका जो f ब्लॉक के तत्व लैंथेनाइड सीरीज और एक्टेनाइड सीरीज है इसे आवर्त सारणी में सबसे नीचे रखा जाता है। ठीक है, ये बात आप समझ सकते हो। आवर्त सारणी में सबसे नीचे दो क्षैतिज पंक्तियों में Lanthanide Shreni और actinide Shreni को रखा जाता है। ठीक है, तो ये बात आप एकदम आसानी से समझ सकते हो। ठीक है, तो आपने क्या सीखा, इन्हें आवर्त सारणी में सबसे नीचे दो क्षैतिज पंक्तियों में रखा गया है। ठीक है, और आपसे कहा गया एफ ऑर्बिटलों में इनमें इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। ठीक है, आप देखो ये जो Lanthanide Shreni और actinide Shreni है, देखो इसे हम लोग कहते हैं फोर एफ श्रेणी और इसे कहते हैं फाइव एफ श्रेणी। आप देखो बात करें फोर एफ श्रेणी इसे क्यों कहते हैं और इसे फाइव एफ श्रेणी क्यों कहते हैं। देखो ये जो सीरियम अट्ठावन से लेकर ल्यूटीशियम इकहत्तर तक के तत्व हैं, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं फोर एफ ऑर्बिटल में भरे जाते हैं, इसलिए इसे फोर एफ श्रेणी कहते हैं। ध्यान समझो, एकदम आसान है। देखो ल्यूटीशियम सॉरी सीरियम अट्ठावन से लेकर ल्यूटीशियम इकहत्तर तक के तत्व जो होते हैं इसमें इलेक्ट्रॉन फोर एफ ऑर्बिटल में भरे जाते हैं, इसलिए इसे Lanthanide Shreni कहते हैं। अभी एग्जाम्पल सहित पूरा बताएंगे, अभी देखते रहो केवल। ठीक है, और actinide Shreni को फाइव एफ श्रेणी क्यों कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें आपका थोरियम नब्बे से लेकर आपका ये एक सौ तीन परमाणु क्रमांक तक तत्व कहाँ भरे जाते हैं, फाइव एफ ऑर्बिटल में, जिस कारण से इसे फाइव एफ श्रेणी कहते हैं या actinide Shreni कहते हैं, और इसे Lanthanide Shreni और फोर एफ श्रेणी कहते हैं। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आई अभी एफ ब्लॉक तत्वों की। एकदम अभी मान लो आपको इंट्रोडक्शन मिला इसका। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। आप देखो इसका थ्योरी पोर्शन, तो देखो आवर्त छः में ये जो आपका लैंथेनम है जेड बराबर सत्तावन, अर्थात लैंथेनम जिसका परमाणु क्रमांक सत्तावन से आगे के चौदह तत्व, सीरियम अट्ठावन से ल्यूटीशियम इकहत्तर को, जिनमें फोर एफ ऑर्बिटल भरते हैं, आवर्त सारणी के बाहर नीचे एक क्षैतिज पंक्ति में रखा गया है और ये तत्व Lanthanide Shreni के तत्व या लैंथेनाइड कहलाते हैं। क्या कहा गया आपसे, आवर्त छः में जो लैंथेनम है आपका सत्तावन परमाणु क्रमांक वाला, उसके आगे के चौदह तत्व सीरियम अट्ठावन से ल्यूटीशियम इकहत्तर को, जिनमें फोर एफ ऑर्बिटल भरते हैं, आवर्त सारणी के बाहर नीचे एक क्षैतिज पंक्ति में रखा गया है और ये तत्व Lanthanide Shreni के तत्व या लैंथेनाइड कहलाते हैं। तो देख सकते हो आप यहाँ पे आवर्त छः है, ठीक है। ये इधर वाली जो आपकी ऐसे ऐसे वाली लाइन है ये आवर्त होती है और ये जो ऐसी वाली लाइनें होती है खड़ी लाइनें, ये वर्ग कहलाती है और ये पड़ी वाली लाइनें आवर्त कहलाती है, ठीक है। तो आवर्त छः देखो सत्तावन परमाणु क्रमांक लैंथेनम का है, लैंथेनम से आगे सीरियम से लेकर आपका ल्यूटीशियम तक के चौदह तत्वों को Lanthanide Shreni कहते हैं। देखो आपको ध्यान समझ लो, कुछ भी रहना नहीं चाहिए। देखो आपका सत्तावन परमाणु क्रमांक लैंथेनम और सत्तावन से लेकर आगे के जो अट्ठावन से लेकर इकहत्तर तक के तत्व हैं, यही आपके कौन से तत्व कहलाते हैं, Lanthanide Shreni के तत्व। देखो पढ़ लो, आवर्त छः में लैंथेनम जेड बराबर सत्तावन, ठीक है। आवर्त छः में लैंथेनम जेड बराबर सत्तावन से आगे के चौदह तत्वों सीरियम अट्ठावन से ल्यूटीशियम इकहत्तर को, जिनमें फोर एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं। अभी आपको बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल के कि इलेक्ट्रॉन कहाँ फोर एफ ऑर्बिटल में भरते हैं, लैंथेनाइड में और एक्टिनाइड में फाइव एफ ऑर्बिटल में, ठीक है। जिनमें फोर एफ ऑर्बिटल भरते हैं, आवर्त सारणी के बाहर नीचे एक क्षैतिज पंक्ति में रखा गया है और ये तत्व Lanthanide Shreni के तत्व या लैंथेनाइड कहलाते हैं, ठीक है। तो ये बात है लैंथेनाइडों की। आप बात करें आवर्त सारणी में ये जो आपका एक्टिनियम है नवासी परमाणु क्रमांक, एक्टिनियम नवासी परमाणु क्रमांक से आगे के चौदह तत्वों, थोरियम नब्बे से लेकर ये आपका लारेंसियम एक सौ तीन को, जिसमें फाइव एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, actinide Shreni या एक्टिनाइड कहलाते हैं, ठीक है। ध्यान समझो, ये जो आपका एक्टिनियम नवासी से लेकर आपका थोरियम और ये आपका लारेंसियम एक सौ तीन तक के तत्व जो होते हैं, ये आपके क्या कहलाते हैं, actinide Shreni कहलाते हैं और इसमें इलेक्ट्रॉन फाइव एफ ऑर्बिटल में भरते हैं और ये तत्व Lanthanide Shreni या एक्टिनाइड, एक्टिनाइड्स कहलाते हैं, ठीक है। ये देख सकते हो आप एक्टिनियम नवासी परमाणु क्रमांक, ठीक है। इस नवासी परमाणु क्रमांक के आगे ये देखो नवासी के बाद नब्बे इधर मिलेगा आपको, तो नब्बे से आपके ये आपका लारेंसियम एक सौ तीन तक के जो चौदह तत्व होते हैं इन्हें Lanthanide Shreni कहते हैं। ध्यान से समझो, इस पे इलेक्ट्रॉन फाइव एफ ऑर्बिटल में भरा जाता है, मतलब कि आपका ये जो एक्टिनियम है, ये वाला एक्टिनियम नवासी परमाणु क्रमांक से नब आगे के जो नब्बे से एक सौ चौ एक सौ तीन तक के जो तत्व हैं, ये आपके चौदह तत्व Lanthanide Shreni कहलाते हैं। और ये जो आपका ऊपर वाला था कौन सा, लैंथेनम, लैंथेनम सत्तावन के आगे के जो सीरियम अट्ठावन से ल्यूटीशियम इकहत्तर तक के, ये Lanthanide Shreni के अंतर्गत आते हैं, ठीक है।
तो ये बात आपको मतलब कुछ भी रहना जाए इसलिए आसानी समझा रहे हैं कि आवर्त छः में लैंथेनम जेड बराबर सत्तावन से आगे के चौदह तत्वों, सीरियम अट्ठावन से ल्यूटीशियम इकहत्तर को, जिनमें फोर एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, आवर्त सारणी के बाहर एक नीचे एक क्षैतिज पंक्ति में रखा गया है और ये तत्व Lanthanide Shreni के तत्व या लैंथेनाइड्स कहलाते हैं। फिर आगे कहा गया आवर्त सारणी में एक्टिनियम नवासी से आगे के चौदह तत्व, थोरियम नब्बे से लारेंसियम एक सौ तीन को, जिसमें फाइव एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ये तत्व एक्टिनाइड या actinide Shreni या एक्टिनाइड्स कहलाते हैं। ठीक है, आप देखो इनके लक्षण, एफ ब्लॉक तत्वों के लक्षण देखते हैं हम लोग। देखो आप देखो F ब्लॉक तत्वों के लक्षण, तो F ब्लॉक तत्वों में एन माइनस टू कोष के एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं और लैंथेनाइडों में फोर एफ ऑर्बिटलों और एक्टिनाइडों में फाइव एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं। देखो एफ ब्लॉक तत्वों में एन माइनस टू कोष के एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं और लैंथेनाइडों में फोर एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरता है। जैसे ऊपर बताया था लैंथेनाइड में फोर एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरेगा और एक्टिनाइड में फाइव एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरते हैं। ठीक है, अब आपको पूरा एग्जाम्पल से समझाते हैं तब ये समझ में आएगा लक्षण। तो देखो हमने यहाँ पे लैंथेनाइड का पहला तत्व जो सीरियम है अट्ठावन परमाणु क्रमांक, इसका पूरा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाला हुआ है। देख सकते हो इस पे अंतिम इलेक्ट्रॉन जो है फोर एफ कक्षक पे भरे हुए दो इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ये फोर एफ ऑर्बिटल में भरा है, तो ये कौन सी सीरीज होगी, लैंथेनाइड सीरीज होगी। ठीक है, लैंथेनाइड सीरीज होगी आपकी ये। ठीक है, लैंथेनाइड सीरीज होगी, Lanthanide Shreni होगी। और आपसे जो एन माइनस टू एफ का मतलब समझते हो, एन माइनस टू एफ उपकोष का, देखो एन का मतलब ये जो लास्ट वाला आपका आया, ये देखो एन का मतलब ये लास्ट पे सिक्स आया था, तो एन बराबर अगर सिक्स हो जाए तो सिक्स में से टू घटा दो, सिक्स माइनस टू कर दो तो फोर मिल जाएगा, तो वही है फोर एफ। ठीक है, मतलब एन जो आया सिक्स तक आया, देखो फाइव के बाद सिक्स तक आया था, तो सिक्स से अगर टू घटा दो तो फोर मिल जाता है, इसलिए फोर एफ पर ही तो है, तो इसलिए एन माइनस टू एफ लिखा, क्योंकि छः माइनस दो एफ अर्थात फोर एफ। ठीक है, तो ये मतलब। और देखो एक्टिनियम आपका actinide Shreni का पूरा आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल के दिखाया, तो इस पे देखो फाइव एफ टू ये आपका आ रहा है। ठीक है, अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यार निकालना आपको नहीं आता तो वीडियो चैनल पे है, आप देख सकते हो, बहुत ही आसानी से आपको एकदम ट्रिक से बताया हुआ है कैसे हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालते हैं। ठीक है, तो फाइव एफ ब्लॉक पे देख सकते हो फाइव एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरा गया और एन माइनस टू है, तो मतलब आपको देखो लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन सातवें कक्षक पे भरा गया तो सात माइनस दो फाइव एफ। ठीक है, सेवन एस टू है तो एन बराबर सात सेवन का और फाइव एफ का मतलब एन माइनस टू, तो इसलिए कहा गया था कि एन माइनस टू उपकोष के आपका भरा जाता है। अगर फाइव एफ ऑर्बिटल में तो actinide Shreni और अगर फोर एफ ऑर्बिटल में तो वो Lanthanide Shreni. ठीक है, तो ये बात आप समझ रहे होगे एकदम आसानी से। ठीक है, तो पहला लक्षण यही है, एफ ब्लॉक तत्वों में एन माइनस टू कोष के एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं और लैंथेनाइडों में फोर एफ ऑर्बिटलों और एक्टिनाइडों में फाइव एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं। ठीक है, तो ये पूरी बात आप एकदम आसानी से समझ सकते हो। पूरा एग्जाम्पल भी दे दिया, एन माइनस टू क्यों हुआ और एफ ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, लैंथेनाइडों में फोर एफ ऑर्बिटल में और एक्टिनाइडों में फाइव एफ ऑर्बिटल में। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये।
अब इसके आगे के और भी लक्षण देख लो। देखो एफ ब्लॉक तत्व परिवर्ती संयोजकता प्रदर्शित करते हैं, लैंथेनाइडों की समान ऑक्सीकरण अवस्था प्लस तीन होती है। मतलब कि जो F ब्लॉक के तत्व Lanthanide Shreni और actinide Shreni है, ये परिवर्ती संयोजकता प्रदर्शित करते हैं, मतलब इनकी संयोजकता परिवर्तित होने वाली होती है, ठीक है। तो ये इसका दूसरा लक्षण। अगला है लैंथेनाइड और एक्टिनाइड आयन जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, रंगीन और अनुचुंबकीय होते हैं, ठीक है। आपको अयुग्मित इलेक्ट्रॉन निकालना भी हमने बहुत ही आसानी से बताया हुआ है, तो यार प्लीज़ वो वाला वीडियो भी देख लेना। देखो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन आपका इस कक्षक पे अकेला हो तो वो इलेक्ट्रॉन अयुग्मित होता है। तो जिन तत्वों में कहा गया लैंथेनाइड और एक्टिनाइड आयन जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, जिसमें इस तरह का अकेला इलेक्ट्रॉन आपको कहीं भी दिख जाता है तो वो रंगीन होते हैं और अनुचुंबकीय गुण प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अगला है ये सभी तत्व प्रबल धन विद्युतीय धातु हैं, ये सभी तत्व जो है प्रबल धन विद्युतीय धातु है। अगला, इनका गलनांक व क्वथनांक उच्च होता है और इन्हें antah sankraman tatv भी कहते हैं। देखो F ब्लॉक के तत्वों को antah sankraman tatv कहते हैं, ठीक है। अगर आपका एफ ब्लॉक का तत्व जो है उन्हें antah sankraman tatv कहते हैं। जो लैंथेनाइड सीरीज है उसे प्रथम आंतरिक संक्रमण श्रेणी भी कहा जाता है, और जो आपका actinide Shreni उसे द्वितीय antah sankraman tatv या द्वितीय आंतरिक संक्रमण तत्व कहते हैं, ठीक है। तो ये आपकी बात है। अगले वीडियो पे हम लोग अभी आपको पूरा लैंथेनाइड सीरीज के बारे में और इसके गुण, इसकी विशेषताएं क्या होती है उनके बारे में भी बताएंगे, और एक्टिनाइड के बारे में भी बहुत आसानी से समझेंगे, ठीक है। लैंथेनाइड आकुंचन भी पूछा जाता है ना एग्जाम में, तो यार इसके आगे का वीडियो भी जरूर देखना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही आसानी से आपको समझाया।